वो करवाने के लिए जो सबसे बड़ी मदब सुतिधार है बशान जी जो हमाई साथ में है अभी मैं चाहूँगा कि वो कुछ बोले हो और वो वोट अब थैंक्स की तरह किसे देखें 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 हलो आज की इस सवा में पस्तित आदरनी अरिक्षक महुद है आदरनी जेलर साहिबान हमारे साथी निप्टी जेलर्स हमारी यतिती जी डारेक्टर मेडम भानुसर अदिती मेडम और सुनील जी ओम्बीर जी धर्मेन जी सत्यानन जी सिधान शंकर भाईया पंकज भाईया और मेरे प्यारे बंदी साथियों जेलो में इस तरह के कारक्रम होंगे और इतने अच्छे से होंगे और इतने सफल होंगे इसकी कलपना मैंने भी नहीं की थी यह मैं सबसे पहले शुरू करूंगा अदिती मेडम से यह एक बार हम लोग ले सर्दियों का टाइम था और हम लोग को कंबल की जरूरत थी तो बहुत सारे समाज से भी हैं तो मैडम भी आई थी तो उसी बीच इनों ने इस जीवन बत्या के बारे में यूनिवर्सल हीमन वेल्यूस के बारे में जिक्र किया मुझे ठीक लगा बात्चीत में अथेंटिक भूराम लगा तो मैंने पहले उसको रुची लेके ज्वाइन किया भानु सर का परिचे सत्र था बिठूर में एक अपना वहाँ पे संस्थान है तो मैंने का देखता हूं और फिर जब मैंने जाना शुरू किया तो मैं बंधता चला गया जैसे आप लोग महसूस कर रहे हैं तो पूरी तरह से डूप गया उसमें और मुझे लगा ये चीज मुझसे ज़्यादा अगर जरूरत है तो मेरे जेल के बंधियों को है वो बास्तों में पीला में हैं दुख में हैं और जादा प्यासा है उसे पानी की सबसे ज़्यादा जरूरत है तो इस ग्यान और इस वित्या की आवशिक्ता मुझे आप लोगों के लिए ज़्यादा जरूरी लगी है तो मैंने निवेदन किया अपने सुप्रेंट सर से और जैसा कि वो उनकी उदारता से आप सब परचित हैं तो अत्यंत उदारता पूरों कुनों ने इसको ना सिर्फ सुईकृती प्रदान की बल्कि पूरे आयोजन के लिए कैसी विवस्था बनाई कि आप सब बहुती कमफर्टेबल वे में पंद्रा दिन तक यहां पर सुबह सुबह आकर बैठ सके और पूरा जो संभो था जितने संसाधन हमारे पास थे तो यह जो चर्चा चल पाई इसके लिए मैं उनका रदेंसे धन्यवाद विक्त करता हूँ कि उन्होंने हमें अनुमती प्रदान की और यह पूरा फैसिलिटेट किया कि हम सब अच्छे से इस चीज़ को कर पाएं इसके साथ साथ मैं अपने जेलर साहवान का फ्रदेंसे आभार विक्त करता हूँ जेल जैसी संस्था में जहाँ पर हर एक मिनट बंधा हुआ है हर छाण बंदा होगा है समय यहाँ पर अभी यह होना है भी यह होना है भी यह होना है और आप लोग देखते हैं घंटे बसते रहते हैं यहाथ दिलाते रहते हैं लोगों की इतना बज गया इतना बज गया विसका टाइम है विसका टाइम है सुबा 6 बजे से जेल के अधिकारियों की, कर्मशारियों की दिन चर्या सुरू हो जाती है और रात को 9 बजे तक कई बार 10-11 भी बच जाता है तो एक आदमी घर में छोटा सा परिवार होता है तो उसको देखवाल करने में पूरा दिन चला जाता है यहां 3,000 लोगों का परिवार है आपके हर सुख दुख को हमें ठीक करना है उसकी पूरी जिम्मेदारी हमारी है कोई बीमार हो गया तो उसको भी देखना है खाना खा लिया की नहीं खा लिया अदालत पहुँच गया की नहीं पहुँच गया मुलाकात हो गई की नहीं हो गई डिप्रेस है तो उसको बुला के समझाना है A lot of things, आपस में जगडा तो नहीं कर रहे है दो बच्चे होते हैं तो जगडा हो जाता है तो माबाब को समझाना मुस्किल हो जाता है ये सब पूरे परिवार की जिम्मेदारी लेते हुइं करते हैं प्रयास आधिकारी हैं remember यह कुछ कार्ते हैं उस्ही जिम्मेदारी के भाहऊ से हम लोग इस कारेकर्म को आपके लिए लएथे कि आपके अंदर जोक्त फीड़ा है बेचैनी है दुख है वो दूर हो और आपके अंदर ज्यान का प्रकाश फैले एक गीत है मुझे पसंद है आपको सुनाता हूँ आप लोगों के सुना होगा मैं कहूंगा नहीं मैं बोलूँगा सिर्फ बहुत फेमस है तोरा मन दर्भन कहलाए सुना है न सबने भले बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए ठीक है न तो हमारे जो मन है न हमारा जो आपने देखा होगा उसमें कल्पना जिसको कह रहे थे है न आपने देखा न तो वो जो कल्पना वही मन है आपका उसके अंदर तरतर के विचार चलते हैं मन ही देवता मन ही श्वर मन सबका आधार मन से कोई बात छिपे ना मन के नैन हजार वो देखता रहता है प्रतिपल इस उजले दरपन पर प्राणी धूल नजमने पाए तो इस पूरी सिक्षा का जो सार है वो यह है कि आपका मन क्लियर हो जाए टांस्पेरेंट हो जाए आप उसको देखो कि आपके अंदर चल क्या रहा है और फिर समझो कि आप जा कहा रहे हो सुविधाओं के पीछे जो पागलपन बढ़ रहा है आप लोग तो अभी कम दीवानगी के सिकार हो बाहर की दुनिया में आप देखो सो कॉल्ड जो बड़े बड़े लोग हैं अरब पती पती घरपती। क्या-क्या पती हैं और उनकी मती फ्रस्ट हो चुकी है बार्व कितने हो गया है और उस पागलपन और कियात्रा करते हैं और कि एक नोट को देखते हैं Ugh पीछए भागते हैं तो टियो को रोटी जैसे दिखाई जाती है न एक आग नोट उसको पीछ बीचे पाहराई और उसके पा पता ही नहीं के कहा रुखना आए पूरी जिंदगी घतम हो जाती है इस के शुर्णी जीवन और एक एक दिन जीवन ही छूट जाता है तो ऐसी जिन्दगी जीने का क्या मतलब है तो आपको यह समझाने की कोशिश की कि आप इसको समझो जैसे अभी मिश्रा जी ने बड़ी अच्छी बात कहीं कि मैं जाके मिठाई दूंगा बाहर निकल कि उसको तो यह कितनी बड़ी बात है कितना बड़ा परिवर्टन है अपने अंदर विद्वेस बह गया ध्रणा बह गई गई क्रोध बह गया मन हलका हो गया शांत हो गया और शांत चित से निर्णे लिया कि मैं यह कर दो आपने कई लोगों ने अपने परिवार वालों को जो क्रोध पाले भार पाले दुख पाले थे उनसे मुक्त हुए सब ने कहा की विद्या मुक्त करती ए कि आं सकता है इसा है डिखं़र्फ लेते हैं उन ऌनर सीख लेते हैं उन से कुछ काम हो अधीकारियों का सारे कर्मचारियों का सुबह जो जेल म community perfect उसे लेकर जो अंदर विवस्ता देखते हैं, जो गिंती करते हैं, आपको लेकर आते हैं, बिठाते हैं, दरी बिचाते हैं, आपके लिए चाय लाते हैं, कुछ लोग फोटो खीशते हैं आपकी, तमाम लोग एक टीम है पूरी जो आपके लिए काम कर रही है, लगरा है जेल ह इतने सारे लोग आपको सहयोग कर रहे हैं, तो यह सहयोग, सहस्तित्त, क्या पुकता प्रमाण है, जिस सहस्तित्त को आप समझ रहे हैं, और हम लोग बैठें एक डूसरे के कॉर्डिनेशन में, एक डूसरे के सहयोग में, तब ही तो यह कारेसाला हो पाए, कोई आपका यह ब और वो जो प्रोध घ्रणा पाला था वो हमारी अपनी खुद की कहीं न कहीं कमी थी जिसकी बज़ा से हम नफरत में जी रहे थे तो वो बह गया ये सबसे बड़ी उपलब्दी है सर ने आश्वाशन दिया है कि भविस्थ में इस तरह की चीजों को आगे कोशिश करेंगे आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद कि आ लोगों को सुना इतने धेरे पूरवक पांच मुन किसी की बात नहीं सुन पाते हैं लोग आज तो जमाने में थोड़े बात करता है कई बार अरे बस करो या उता है ना लेकिन आप लोगों ने पंदरा दिन सुना धहरे से सुना शांती सुना और इतना एप्रिशेट किया इतना क्रतगेता क्या पिक्की यह आपका बड़क्पन है यह आप के इर्दय में जो परमात्मा का वास है यह वो बोला है उसको पहचाना है आप तो मैं सबको बहुत-बहुत धर्दय से धन्यवाद देते हुए आप लोगों से आखिर में एक बात और कहूंगा फिल्म का गाना है तो उसको सुन लीजिए कि ना सर छुका के जियो क्या है उसके अगला है ना मूँ छुपा के जियो ना सर छुका के जियो गमों का दौर भी आए तो मुस्कुरा के जियो धन्यवाद बहुत-बहुत धन्यवाद